दोस्तों, हमारी पिछली वीडियो भी मोटिवेशन पर ही थी, लेकिन वो सभी मूवीज़ सच्ची घटनाओं पर आधारित थी। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, आज भी हम वैसी ही पांच फिल्मों के बारे में बात करेंगे जिससे हम सोचने और उम्मीद रखने का नया नज़रिया पा सकें। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। Number one, Dead Poet Society. दोस्तों, ये फिल्म रिलीज़ हुई थी नाइनटीन एटी नाइन में। है तो काफ़ी पुरानी मूवी, पर इस मूवी से जो सीख मिलती है उसकी ज़रूरत उतनी ही आज भी है जितनी कि तब थी। दोस्तों, इस फिल्म के मेन एक्टर थे रॉबिन विलियम्स, जो कि काफ़ी उम्दा एक्टर थे और उन्होंने इस फिल्म में एक इंग्लिश टीचर की भूमिका निभाई थी। दोस्तों, उनका पढ़ाने का जो तरीका था वो उन्हें बाकी टीचर से अलग करता था। कैसे वो स्कूल के कुछ छात्रों को किताबों और क्लासरूम की दीवारों से बाहर आकर बाहर की दुनिया से विद्या प्राप्त करने को प्रेरित करते थे, कैसे वो उन छात्रों में अपने सपने को साकार करने की इच्छा को पूरा करने के लिए प्रेरित करते थे, ये सब कुछ जानने के लिए आपको ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए। दोस्तों, हमें अपना एजुकेशन केवल अपनी किताबों तक ही सीमित नहीं रखना चाहिए, क्योंकि हमारा एजुकेशन हमारे बिहेवियर से पता चलता है, न कि डेस्क पर रखी हुई किसी मोटी सी किताब से। Number two, the Shawshank Redemption. तीन चीज़ें जो हमें केवल कंपटीशन की दुनिया में बहुत आसानी से आगे बढ़ने दे सकती हैं वो है होप, बिलीव एंड पेशेंस। दोस्तों, स्टार्टअप करना तो आजकल बहुत ही आसान है, लेकिन आगे वही जाता है जो खुद के अंदर होप, बिलीव एंड पेशेंस को आगे लेकर के बढ़ता है। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ही मूवी के बारे में बताने जा रहा हूँ। इस फिल्म में एंडी नाम का एक आदमी जो अपनी वाइफ के झूठे मर्डर के इल्ज़ाम में जेल चला जाता है, पर उसे ये सज़ा कभी भी मंजूर नहीं होती है और वो जेल से भागने की ठान लेता है। वो पूरे सत्रह सालों में जेल से बाहर तक एक सुरंग खोदता है, वो भी बस एक हथौड़ी की मदद से, और वो ये सिर्फ अपने खुद के ऊपर उम्मीद और विश्वास के कारण ही कर पाता है, क्योंकि अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है तो दुनिया में कोई भी चीज़ आपको आगे बढ़ने से नहीं रोक सकती। तो दोस्तों, ये मूवी आप लोग ज़रूर देखिए, क्योंकि इस मूवी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Number three, the Pursuit of Happiness. आप में से कई लोगों ने ये फिल्म देखी होगी, पर हाँ, जिसने भी नहीं देखी है उन्हें आज ही ये मूवी ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने ये फिल्म नहीं देखी है तो आप कम से कम अपनी ज़िंदगी में ये तो नहीं कह रहे होते कि मुझे सक्सेस क्यों नहीं मिल रही या मुझे सक्सेस कब मिलेगी। ये फिल्म एक सेल्समैन की है जिसकी ज़िंदगी में अगर कुछ सही चल रहा होता है तो वो है घड़ी की सुइयाँ। रेंट न देने के कारण उसे अपार्टमेंट से निकाल दिया गया। अपार्टमेंट से निकालने के बाद वो कैसे अपने छोटे बेटे को साथ लेकर कभी प्लेटफॉर्म पर तो कभी रोड पर तो कभी शेल्टर होम में अपनी ज़िंदगी गुजारता है, और इसी दौरान एक ब्रोकरेज फर्म की नौकरी के लिए तैयारी भी करता है। और भी कई कठिनाइयों के बावजूद उसने उस ब्रोकरेज फर्म में नौकरी ले ली। पॉजिटिविटी और पेशेंस यानी कि सफलता और धैर्य, ये सभी सफलताओं के रहस्य हैं और इसलिए ये मूवी आपको ज़रूर देखनी चाहिए।
Number four, हर। दोस्तों, हमारी ज़िंदगी भी बहुत अजीब रही है। लोग पहले लेटर से बातें करते थे, टेक्नोलॉजी ने हमें बहुत ही बदल दिया। अब हम फ़ोन कॉल, वीडियो चैट, एक दूसरे से इजीली मिल पाना, ये सब कुछ बहुत आसानी से कर लेते हैं। पर क्या आपने कभी सोचा है कि टेक्नोलॉजी के बदलने के बाद हम किसी आवाज़ से, सिर्फ आवाज़ से वैसे ही जुड़ जाएंगे जिस चीज़ की हमें बिल्कुल आदत भी नहीं रही है? आपके इस सवाल का जवाब आपको ये मूवी देखने के बाद मिल जाएगा। इस मूवी में मशहूर एक्ट्रेस स्कारलेट जॉनसन की सिर्फ आवाज़ है। एक इंसान जो कि डाइवोर्स्ड है, वो सिर्फ एक आवाज़ से प्यार करने लगता है, ये जानते हुए भी कि शायद वो उससे कभी मिल नहीं पाएगा। दोस्तों, एक बेसिक ह्यूमन नीड क्या होती है और हम क्या कुछ पा सकते हैं, क्या खो सकते हैं। टेक्नोलॉजी हमारी निजी ज़िंदगी को कुछ इस तरह से बदल देगी कि हमारे सोचने समझने का नज़रिया बिल्कुल ही अलग हो जाएगा। शायद हमारा सच, जिस सच को हम जानते हैं, वो बिल्कुल ही बदल जाएगा। Number five, Forrest Gump. वैसे तो ये एक कॉमेडी फिल्म है, पर हम इस मूवी से बहुत कुछ सीख सकते हैं। वैसे ये एक ऐसे पर्सन की कहानी है जो बड़ा तो हो गया है, लेकिन दिमाग अभी भी उसका बच्चे की तरह ही है। यानी वो शारीरिक तौर पर तो बड़ा है, लेकिन उसका बिहेवियर अभी भी बच्चों के जैसा है। पर ये बचपनापन उसके लिए कमज़ोरी नहीं, बल्कि उसका एक प्लस पॉइंट होता है। जिस तरह से एक बच्चा हर नई चीज़ को बड़े गौर से देखता है और वो उसे सीखने और समझने की कोशिश करता है, ठीक उसी तरह से फॉरेस्ट गंप, जो उसका नाम है, अपनी असल ज़िंदगी के हर एक प्रॉब्लम्स को एक बच्चे के नज़रिए से देखता है और उसे सॉल्व भी करता है। ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ अपने फ़ायदे के लिए ही की जाए, कुछ चीज़ों को करने की चाह ही खुद में ही एक बहुत बड़ी प्रेरणा होती है। ये मूवी आपको हंसाने के साथ साथ आपको आपके बचपन की भी याद दिलाएगी। दोस्तों, इन पांच फिल्मों को आप ज़रूर देखिए, अपने परिवार अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर दिखाइए और हाँ, इन मूवीज़ से आपको जो कुछ भी सीखने को मिलता है उसे अपने जीवन में ज़रूर उतारिए। मूवीज़ के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।